योगी को भेजा खून से लिखा पत्र, Krishna Kup में की पूजा की मांग, पंद्रह बार लिखा जा चुका है पत्र, योगी लेंगे बड़ा एक्शन। यूपी के MATHURA से एक चौंकाने वाली घटना सामने आ रही है, जहां Krishna Kup में पूजा की मांग को लेकर सीएम योगी के नाम खून से भरा पत्र लिखा गया है। हैरानी की बात यह है कि ये कोई पहली बार नहीं है, बल्कि खून से लिखा पत्र पंद्रह बार लिखा जा चुका है। क्या है पूरा मामला जिसकी मांग को लेकर योगी को खून भरा पत्र लिखा गया है, बताएंगे आज की स्पेशल स्टोरी में। साथ ही बात करेंगे Shri Krishna Janmabhoomi विवाद को लेकर। नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV Uttar Pradesh की स्पेशल स्टोरी। पूरा मामला एक बार फिर MATHURA के Shri Krishna Janmabhoomi विवाद को लेकर है। दरअसल Basodo के पर्व पर Shitala Mata की पूजा के दिन Krishna Kup की पूजा की जाती है। इतिहासकारों की माने तो भगवान Shri Krishna के प्रपोत्र Bajranabha ने Krishna Kup का निर्माण करवाया था। इसी कूप के लिए Shri Krishna Janmabhoomi संघर्ष न्यास के अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने 11 लोगों के साथ अपने खून से सीएम योगी को पत्र लिखा है। बता दें कि वाराणसी में ज्ञानवापी का मुद्दा अभी थम भी नहीं पाया कि इसी बीच MATHURA में Krishna Kup के पूजा के अधिकार की मांग को लेकर मामला गरमाया हुआ है। Shri Krishna Janmabhoomi संघर्ष न्यास के अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने 11 लोगों के साथ अपने खून से सीएम योगी को पत्र लिखा है। दिनेश शर्मा ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट करके सीएम योगी आदित्यनाथ से Krishna Kup के पूजा के अधिकार की मांग की है। Shri Krishna की नगरी MATHURA में Shri Krishna Janmabhoomi को लेकर कई विवाद चल रहे हैं, जिन पर कोर्ट की कार्रवाई चल रही है। इसी दिशा में Shri Krishna Janmabhoomi संघर्ष न्यास के अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने 11 लोगों के साथ अपने खून से सीएम योगी को पत्र लिखा है। उन्होंने कहा है कि Shri Krishna Janmabhoomi स्थान को मुक्त करने को लेकर कई हिंदूवादी संगठनों और हिंदूवादी नेताओं ने दावे किए हैं, जिनकी सुनवाई लगातार हाईकोर्ट में चल रही है। लेकिन अब एक और मामला सामने आया है जिसने काफी ज्यादा तूल पकड़ लिया है। शाही ईदगाह मस्जिद के पास है Krishna Kup. आपको बता दें कि Shri Krishna Janmabhoomi स्थान पर बनी शाही ईदगाह मस्जिद के पास एक बहुत पुराना Krishna Kup या कुआं है, जिसकी सालों पहले से पूजा होती आती रही है। साथ ही उसको Krishna Kup के नाम से भी जाना जाता है। शाही ईदगाह की सीढ़ियों में ये Krishna Kup बना है। Basodo के पर्व पर Shitala Mata की पूजा के दिन Krishna Kup की पूजा की जाती है। इतिहासकारों की माने तो भगवान Shri Krishna के प्रपोत्र Bajranabha ने Krishna Kup का निर्माण करवाया था। इस बार एक और दो अप्रैल को ये शीतला पूजा होनी है। पिछली बार स्थानीय लोगों ने पुलिस फोर्स की मौजूदगी में ये पूजा की थी।
ईदगाह मस्जिद को सील करने की मांग। वहीं अब इसकी पूजा को लेकर मामला गरमाने लगा है, जिसको लेकर Shri Krishna Janmabhoomi संघर्ष न्यास के अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने खून से पत्र लिखा है। आपको बता दें कि बीते साल नवंबर में भी दिनेश ने अपने खून से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी पत्र लिखा था। उन्होंने खून से लिखे पत्र में पीएम से कई मांगे की थी। दिनेश Krishna जन्मभूमि से ईदगाह मस्जिद को हटाने वाले केस के पक्षकार भी हैं। दिनेश शर्मा ने 15 से ज्यादा बार अपने खून से पत्र लिखा है। उन्होंने पहले के अपने पत्रों में ईदगाह मस्जिद को सील करने की मांग की थी। अगली सुनवाई 1 अप्रैल को। हिंदूवादी नेता दिनेश शर्मा Shri Krishna Janmabhoomi के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। उनके द्वारा कोर्ट में दावा भी दाखिल किया गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि Shri Krishna Janmabhoomi की जगह पर बनी शाही ईदगाह मस्जिद पूरी तरह अवैध है, जिसको तुरंत हटाया जाए। यह मामला कोर्ट में विचाराधीन है, जिसकी सुनवाई अब इलाहाबाद कोर्ट में लगातार चल रही है। इस केस की अगली सुनवाई 1 अप्रैल को होगी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दिया था सर्वे का आदेश। इस मामले में हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा था कि एडवोकेट कमिश्नर की ओर से हमें सर्वे के लिए अनुमति मिल गई है। उन्होंने आगे कहा था कि अगली सुनवाई 18 दिसंबर को होगी, जब कोर्ट इससे जुड़े दूसरे पहलुओं जैसे सर्वे कौन करेगा और रिपोर्ट कब तक दाखिल की जाएगी आदि की शर्तों पर फैसला हो जाए। बता दें कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय में ऐसे तमाम केस लंबित हैं जिनमें दावा किया गया है कि शाही ईदगाह मस्जिद हिंदू समुदाय से जुड़ी है और हिंदू समुदाय से जुड़े लोग वहां प्रार्थना करने के लिए अधिकार मांग रहे हैं। इन याचिकाकर्ताओं ने दावा किया है कि शाही ईदगाह मस्जिद भगवान Krishna की जन्मभूमि पर बनी है। उनका तर्क है कि इस मस्जिद में ऐसे तमाम हिंदू धार्मिक प्रतीक हैं जो दिखाते हैं कि यह मस्जिद एक हिंदू धार्मिक स्थान पर बनाया गया था। इसी वजह से कोर्ट की ओर से बनाए गए आयोग को तथ्यों को जुटाने की जरूरत है ताकि अदालत इस मामले में सुनवाई कर सके। दिसंबर में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस सर्वे की याचिका को स्वीकार कर लिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले पर फिलहाल के लिए रोक लगा दी थी। कैसे शुरू हुआ विवाद? इस विवाद के मूल में 1968 में हुआ समझौता है, जिसमें Shri Krishna जन्म स्थान सेवा संघ और ट्रस्ट शाही मस्जिद ईदगाह ने जमीन विवाद को निपटाते हुए मंदिर और मस्जिद के लिए जमीन को लेकर समझौता कर लिया था। लेकिन पूरे मालिकाना हक और मंदिर या मस्जिद में पहले किसका निर्माण हुआ, इसे लेकर भी विवाद है। हिंदू पक्ष का दावा है कि इस मामले की शुरुआत सन 1618 में हुई थी और इसे लेकर कई बार मुकदमे हो चुके हैं। याचिका में क्या कहा गया था? सिविल कोर्ट में दायर याचिका में हिंदू पक्ष का कहना था कि MATHURA भगवान श्री Krishna का जन्म स्थान है, जहां भारत और विदेशों से तीर्थयात्री दर्शन के लिए आते हैं। हिंदू राजाओं ने कटरा केशव देव में बने मंदिर की समय समय पर निर्माण और मरम्मत कराई थी। सन 1618 में ओरछा के राजा वीर सिंह देव बुंदेला ने कटरा केशव देव में Shri Krishna का मंदिर बनवाया और उसे ठीक करवाया। इस पर 33 लाख रुपए खर्च भी हुए थे। कुछ किताबों के हवाले से हिंदू पक्ष का दावा है कि मुगल शासक औरंगजेब ने हिंदू धार्मिक स्थानों और मंदिरों को तोड़ने के आदेश दिए थे। इसमें कटरा केशव देव MATHURA के Shri Krishna मंदिर को सोलह से 1670 में तोड़ने का आदेश दिया गया था। इस मंदिर को तोड़कर एक मस्जिद बनाई गई, जिसे ईदगाह मस्जिद का नाम दिया गया था। इसके बाद मराठाओं ने 1770 में मुगल शासकों से गोवर्धन में युद्ध जीतकर यहाँ फिर से मंदिर बनवाया, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद MATHURA का इलाका उनके तहत आ गया, जिसने इसे नजूल भूमि घोषित कर दी। नजूल भूमि वो होती है जिस पर किसी का भी मालिकाना हक नहीं होता। ऐसी जमीन को सरकार अपने अधिकार में लेकर इस्तेमाल करती है। 1815 में कटरा केशव देव की 13.37 एकड़ जमीन को नीलाम किया गया। तब राजा पटनी मल ने सबसे ज्यादा बोली लगाकर इसे खरीद लिया था। इसके बाद ये जमीन राजा पटनीमल के वंशज राजा नरसिंह दास के पास चली गई। तब मुस्लिम पक्ष ने राजा पटनीमल के मालिकाना हक को लेकर आपत्ति जताई थी, लेकिन कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया। इसके बाद 8 फरवरी 1944 को राजा पटनीमल के वंशजों राय किशन दास और राय आनंद दास ने 13.37 एकड़ की ये जमीन मदन मोहन मालवीय, गोस्वामी गणेश दत्त और भिखेन लालजी आत्रे के नाम पर कर दी, जिसके बाद जुगल किशोर बिरला ने 13,400 रुपए का भुगतान किया। इसके बाद भी मुस्लिम पक्ष ने 1946 में इस खरीद बिक्री पर सवाल उठाया, इसे भी खारिज कर दिया गया और पिछला आदेश ही मान्य रहा। इसके बाद जुगल किशोर बिरला ने इस जमीन के विकास और भव्य Krishna मंदिर के निर्माण के लिए 21 फरवरी 1951 को Shri Krishna Janmabhoomi ट्रस्ट बनाया। उन्होंने 13.37 एकड़ की जमीन को भगवान Shri Krishna विराजमान को समर्पित कर दिया, लेकिन पूरी जमीन पर Krishna मंदिर का निर्माण नहीं हो सका और ट्रस्ट उन्नीस सौ अंठावन में निष्क्रिय हो गया। इसके बाद 1 मई उन्नीस सौ अंठावन को Shri Krishna जन्मस्थान सेवा संघ नाम से एक सोसाइटी बनाई गई। बाद में इसका नाम Shri Krishna जन्मस्थान सेवा संस्थान कर दिया गया। याचिका में कहा गया है कि सोसाइटी पूरी तरह से ट्रस्ट से अलग थी। उसके बाद ट्रस्ट की ओर से कार्रवाई करने का अधिकार नहीं था। इसके बाद मुस्लिम पक्ष ने जमीन को लेकर फिर से कोर्ट में अर्जी दाखिल की। इस समय Shri Krishna जन्मस्थान सेवा संघ और ट्रस्ट शाही ईदगाह मस्जिद के बीच विवाद था। बाद में 1968 को दोनों पक्षों के बीच समझौता हो गया। इस समझौते में जमीन के कुछ हिस्से को ट्रस्ट शाही ईदगाह मस्जिद को दे दिया गया। वहीं कुछ हिस्से से वहां बसे घोसी मुसलमानों आदि को हटाया गया और वो हिस्सा मंदिर के पक्ष में आया। बता दें कि देश में लगातार ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जहां मंदिर होने के सबूत मिल रहे हैं, खासकर उन जगहों पर जहां पुरानी मस्जिदें हैं। यूपी हो या एमपी, हर जगह खुदाई का काम चल रहा है और एएसआई की सहायता से लोगों की याचिका पर सर्वे का काम किया जा रहा है, जिसमें से एक MATHURA का विवाद भी शामिल है। अब कोर्ट 1 अप्रैल को क्या फैसला करती है, इसका इंतजार सबको रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.